अगर हम एक पतली लेकिन मजबूत रस्सी को खींचे तो रस्सी हम पर कोई फोर्स नहीं लगाती है, लेकिन अगर रस्सी को किसी ऑब्जेक्ट से बांधते तो वह भी हम पर और उस ऑब्जेक्ट पर उतना ही फोर्स लगाने लगती है। अब इस रस्सी को एक ऐसे डिस्क से पास कराते हैं जो अपने एक्सिस के अबाउट रोटेट कर सकता है। इसके एक्सिस को किसी सपोर्ट से फिक्स कर देते हैं। इसे फिक्स पुली कहते हैं। रस्सी के एक सिरे पे कोई लोड बांधकर दूसरे सिरे पर एफ फोर्स लगाने पर रस्सी लोड पर भी एफ फोर्स लगाकर खींचेगा, यानी लोड को ऊपर खींचने के लिए उसके वेट के बराबर फोर्स लगाना पड़ेगा। अब रस्सी के एक सिरे को सपोर्ट से बांध दे और pulley से पास कराते हुए दूसरे सिरे को एफ फोर्स लगाकर खींचे। इस बार लोड pulley के एक्सिस से जुड़ा है। जैसे जैसे रस्सी को ऊपर खींचते हैं pulley और उसके साथ लोड भी ऊपर आता है। इस बार pulley मूव करता है, इसलिए इसे movable pulley कहते हैं। इस pulley पर रस्सी दोनों तरफ से एफ फोर्स लगाता है, यानी pulley और साथ में लोड पर टू एफ फोर्स लगता है। मतलब एक movable pulley से 100 केजी वेट के लोड को उठाने के लिए आधा यानी 50 केजी वेट का फोर्स ही लगाना पड़ता है।